आप सबको नमस्कार। हमारे YouTube channel Dinesh Gaur photography में आपका स्वागत है। ट्रैकिंग और ट्रैवल और इनके बीच जो भी मिलता है उन कहानियों को हम यहाँ साझा करते हैं। चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और प्लीज़ बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।
नमस्कार दोस्तों, हम सब जानते हैं कि राजस्थान भारतवर्ष में टूरिस्टों को आकर्षित करने वाला सबसे बड़ा स्टेट है। राजस्थान अपने इतिहास, स्मारकों और किलों के लिए जाना जाता है, पर कुछ हिस्टोरिकल साइट्स ऐसी भी हैं जिनके बारे में आम लोगों की जानकारी बहुत ही कम है।
ऐसी ही मंदिरों की एक कब्रगाह है sariska Tiger Reserve के बफर जोन में, और इस क्षेत्र में एक ही मंदिर थोड़ी सी बेहतर हालत में है और वो है neelkanth Mahadev. मंदिरों की कब्रगाह मैंने इसलिए कहा कि इस छोटी सी घाटी में ढेरों मंदिरों के अवशेष बिखरे पड़े हैं। कोई कहता है 200 मंदिर यहाँ थे तो कोई 300 का अनुमान लगाता है, पर यहाँ की स्थिति देखकर मेरा अनुमान है कि 50 के करीब मंदिर तो यहाँ होंगे ही। आप अंदाज़ा लगाइए कि जब इतने मंदिर यहाँ थे तो ज़रूर एक अच्छा खासा बड़ा शहर और बड़ी आबादी भी यहाँ होगी। तो आज इसी हिस्टोरिकल साइट की हम यात्रा करेंगे और जानेंगे इस अजनबी सी लोकेशन के बारे में। alwar से जब बहुत ही फेमस भानगढ़ जाते हैं तो बीच में एक कस्बा है टहला। टहला से एक पतली सी सड़क neelkanth Mahadev के लिए मुड़ती है और यहाँ से मंदिर करीब 10 किलोमीटर दूर है। अभी तो ये सड़क फिर भी गाड़ी जाने लायक है, पर कुछ साल पहले तो इस पर बाइक भी बड़ी मुश्किल से चल पाती थी और बरसात में तो ये कच्चा हिस्सा बिल्कुल यात्रा के लायक नहीं रहता था। सड़क धीरे-धीरे पहाड़ पर चढ़ने लगती है और देखते ही देखते एक लंगूर ने हमारी चलती गाड़ी पर जंप मार दिया। इस गांव का ये प्रवेश द्वार एकमात्र एंट्री पॉइंट है। यहाँ एक मंदिर और छोटी सी धर्मशाला भी बनी है। पूछने पर पता चला कि बाबा से बात करके रात को आप यहाँ रुक भी सकते हैं, पर खाने की कोई व्यवस्था यहाँ नहीं है। चारों तरफ छोटी-छोटी पहाड़ियों से घिरी ये घाटी सरिस्का वन क्षेत्र का हिस्सा है।
sariska Tiger Reserve में होने के कारण वन विभाग इस गांव को विस्थापित करना चाहता है, पर ऐसा लगता है कि ये गांव नीलकंठ बाबा की कृपा से ही बचा हुआ है। मैं नीलकंठ बाबा की कृपा इसलिए कहूँगा कि neelkanth Mahadev का जो मंदिर है वो आर्कियोलॉजिकल सर्वे के अंडर है और अगर इस गांव को विस्थापित किया जाता है तो एएसआई को भी ये बेशकीमती स्मारक छोड़ना पड़ेगा, जो कि होगा नहीं। इसका नुकसान ये हुआ है कि गांव में लाइट जैसी बेसिक सुविधा भी नहीं है और लोगों को सोलर से काम चलाना पड़ता है।
काफ़ी सालों की उपेक्षा के बाद अब आर्कियोलॉजिकल सर्वे अपनी नींद से जागा है और थोड़ा बहुत काम यहाँ हो रहा है।
शहर की भीड़ से दूर यहाँ इतिहास का खजाना गांव के चारों तरफ बिखरा पड़ा है, पर बहुत कम लोग ही यहाँ तक पहुँच पाते हैं। बहुत सारे मंदिरों को यहाँ बिल्कुल ख़त्म कर दिया गया है। ज़्यादातर के सिर्फ चबूतरे और इधर-उधर पड़े ध्वस्त अवशेष ही बचे हैं।
छठी से दसवीं शताब्दी का समय भारत की कला संस्कृति और स्थापत्य यानी कि आर्किटेक्चर का स्वर्णिम युग रहा है, गोल्डन पीरियड रहा है। लगभग इसी समय में अलोरा के मंदिरों का निर्माण हुआ और लगभग यही समय था neelkanth Mahadev के मंदिरों के बनने का। और फिर दसवीं शताब्दी में इस्लामिक आक्रमणकारियों का भारत भूमि को बर्बाद करने का जो सिलसिला शुरू हुआ, उसमें पता नहीं कितने मंदिर, कितने गुरुकुल और विद्यापीठ बह गए। इंसानी जीवन की तो कोई बिसात ही नहीं थी।
नीलकंठ कैसे बचा रह गया, इसके कोई ठोस प्रमाण नहीं मिलते हैं। हालांकि उत्तर भारत में लगभग हर मंदिर को पांडवों से जोड़ दिया जाता है, जो मेरी समझ से बाहर है। ये मंदिर अभी भी कोई बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है। बाद के सालों में बेतरतीब उल्टे सीधे निर्माण ने इसके मेन आर्किटेक्चर को लगभग खत्म ही कर दिया है। काफ़ी सारे शानदार मूर्ति शिल्प अभी भी आप यहाँ देख सकते हैं। फिर भी मैं कहूँगा कि कला और शिल्प के मामले में नीलकंठ बाड़मेर के किराड़ू मंदिरों जितना शानदार तो नहीं है, जिसकी यात्रा का वीडियो मैं पहले आपसे शेयर कर चुका हूँ। हिस्ट्री के साथ साथ यदि आप जंगल और आउटडोर का आनंद लेना चाहते हैं तो मुझे लगता है neelkanth Mahadev की ये यात्रा बेहतरीन ऑप्शन है। आसपास के ग्रामीणों में नीलकंठ बाबा के प्रति गहरी आस्था है और लोग यहाँ दर्शन के लिए आते रहते हैं। खेतों के बीच पड़े अवशेषों में दूर से एक विशाल लाल पत्थर की मूर्ति आपका ध्यान खींचती है और ये है नौगजा दिगंबर जैन मंदिर के अवशेष। नेशनल म्यूजियम दिल्ली में रखे एक शिलालेख के मुताबिक इस मंदिर का निर्माण विक्रमी संवत नौ सौ उनासी के बैसाख माह में पूरा हुआ था, यानी कि 922 ईस्वी में। साढ़े सत्रह फीट ऊंचा जैन तीर्थंकर शांतिनाथ का स्टैचू ही अपने पूर्ण स्वरूप में है। इसके अलावा पूरे मंदिर को जमींदोज कर दिया गया है। इस विशाल स्टैचू को देखकर कभी-कभी लगता है कि इसे शायद कहीं और से लाकर यहाँ रख दिया गया था, जैसे मेहरौली के लोह स्तंभ को सदियों पहले कहीं और से लाया गया था, शायद मथुरा से। 1200 सालों का कालखंड छोटा भी तो नहीं होता। जहां तहां मंदिरों की मूर्तियों और स्तंभों के अवशेष बिखरे पड़े हैं। इतनी ऐतिहासिक साइट को जिस तरह से नज़रअंदाज किया गया है, ये सच में दुखद है।
अरावली में वन्य जीवन की भरमार है और यहाँ भी ढेर सारे मोर और दूसरे पक्षी हैं। अब ज़रा neelkanth Mahadev मंदिर के भीतर आपको लेकर चलते हैं। जहाँ तहाँ सीमेंट और ईंटें चिपका कर दीवारें बना दी गई हैं और सीमेंटेड फर्श भी बना दिया गया है। मंदिर में प्राचीनता के नाम पर खंबे, शिवलिंग और गर्भगृह की चौखट ही अब बच पाई है। बाहरी दीवारों पर मूर्तियों के कुछ और क्लोजअप्स भी आप देखिए। मंदिर के मुख्य द्वार से निकलकर सीधे उत्तर पश्चिम में लगभग 250 मीटर चलने पर यहाँ एक और शिव मंदिर के अवशेष पड़े हैं। काले ग्रेनाइट का ये टूटा हुआ शिवलिंग रुके हुए समय का एहसास कराता है।
पर समय सच में भाग रहा था और शाम हो चली थी। यहाँ नाइट स्टे का कोई ऑप्शन भी नहीं था, तो एक दिन में हम जितना कवर कर पाए बस उतना ही था। यहाँ बहुत सारे मंदिर जंगलों में इधर-उधर बिखरे पड़े हैं, वहाँ तक तो हम पहुँच भी नहीं पाए। और फिर वापस alwar की तरफ हम भी उड़ चले इस उम्मीद में कि एक बार सर्दियों में यहाँ ज़रूर आना है।